Hello guys, welcome to Constance Mind. मैं हूं दीपक एंड आप सभी को बता दें कि अब 2023 के सेशन स्टार्ट होने को है, बट अभी कुछ यूनिवर्सिटी में 2022-23 के PhD के एप्लीकेशन आने बाकी है, जो कि दिसंबर के इसी मंथ में आने के पूरे चांसेस हैं और साथ ही साथ जनवरी के मंथ में भी ये एप्लीकेशंस कंप्लीट हो सकते हैं। ठीक है, तो कौन कौन से यूनिवर्सिटीज़ हैं? तो दो यूनिवर्सिटी तो Lucknow university and Allahabad university. सबसे पहले बात करेंगे लखनऊ यूनिवर्सिटी की। तो लखनऊ यूनिवर्सिटी का जो एप्लीकेशन है उसके लिए 15 तारीख से एप्लीकेशन स्टार्ट होने वाला था, तो अभी तक क्या अपडेट है वो एंड जो बाकी की 5 अदर यूनिवर्सिटी हैं उनके बारे में भी आपको बताएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों, अगर आप बेहतरीन गाइडेंस के अंतर्गत अपनी तैयारी करना चाहते हैं तो उसके लिए Unacademy समय समय पर बैचेस लॉन्च करता है। जैसे कि आप CSIR UGC NET या NTA UGC NET का subscription भी ले सकते हैं। बट यहाँ पर अभी जो लॉन्च हुआ है बैच वो है लाइफ साइंस का CSIR 2023 के लिए 15 दिसंबर से ही ये स्टार्ट हो गई है। इसमें आप इनरोल हो सकते हैं, ठीक है, या आप subscription भी ले सकते हैं। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि इनके गाइडेंस में काफ़ी प्रॉफिट हुई है, कुछ लोगों का नेट क्लियर हुआ, कुछ का CSIR JRF वगैरह क्लियर हुआ। तो इन सबसे आपको मदद तो मिलने वाली है। सेल्फ स्टडी के साथ साथ अगर आपको बेहतर गाइडेंस मिले तो आपका नेट या JRF clear होने में बहुत सारी मदद मिलेगी। तो इसके लिए आप लाइफ साइंस का ये स्टार्टिंग जो 15 से हुआ है बैच का, इसमें आप इनरोल हो सकते हैं, ठीक है। और इन सब के लिए नंबर भी हैं, आप इस पर कॉल करके सारी डिटेल्स भी ले सकते हैं। और जैसे आप हमारे कोड के थ्रू जाएंगे DTIWARI10, तो आपको इसके subscription में 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। जैसे आप CSIR UGC NET का subscription लेना चाहते हैं तो ये 6 मंथ, 12 मंथ, 24 मंथ या आप 3 मंथ का भी है शायद, उसको आप लिंक के थ्रू जब जाएंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है तो आपको वहाँ पता चल जाएगा। या आप कॉल कर लीजिए सिंपली, सारा कुछ आप एक कॉल पर ही समझ लीजिए, ठीक है। ये है CSIR UGC NET का subscription। और उसके बाद अगर आप मान लीजिए subscription नहीं लेना चाहते हैं या बैच नहीं ज्वाइन करना चाहते हैं, बट आपको बहुत सारे लोग हमसे पूछते भी हैं paper 1 के बारे में, तो ये चैलेंजर्स बैच है जून 2023 का, कंप्लीट MCQ course है paper 1 का, ठीक है, जो कंपलसरी पेपर होता है। इसकी भी स्टार्टिंग हो चुकी है, ठीक है, इसमें भी आप इनरोल हो जाइए अगर आपको अलग से सिर्फ paper 1 की तैयारी करना है, ठीक है। तो इसमें जो है ये चैलेंजर्स बैच है और NTA UGC NET का भी subscription चल ही रहा है, ये ऑलरेडी हमेशा चलता रहता है, इसमें आप ले सकते हैं। बट जो ऑफर है वो 17 तक है subscription वाला, ठीक है। इसमें 10% का एक्स्ट्रा subscription आपको मिलेगा। वैसे 10% का ऑलरेडी Unacademy के द्वारा ऑफ दिया जा रहा है, लेकिन आप हमारे कोड के थ्रू जाएंगे तो 10% का एक्स्ट्रा आपको ऑफ मिलेगा। तो इनके subscription से या बैच से आपको बहुत सारे प्रॉफिट होगा। और इस subscription में आपको live session, class, practice sets हैं और जैसे कि क्विज़ वगैरह है, और कोई भी जैसे आपको दिक्कत होती है तो आप डाउट सॉल्विंग सेशन है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और आप अपने क्वेरीज को कमेंट बॉक्स में भी पुट कर सकते हैं। लाइव जो सेशन रहते हैं उसमें आप डायरेक्टली पूछ सकते हैं। तो ये सारा कुछ सुविधा मिलता है। आप अगर subscription लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं।
तो फटाफट जाकर यहाँ पर आप इनरोल हो जाइए या ज्वाइन कर लीजिए subscription को और अपनी तैयारी को और स्ट्रांग बना लीजिए। लखनऊ यूनिवर्सिटी में एडमिशन जो है 2021-22 सेशन तक के लिए ही PhD का अभी तक हुआ है। 2022-23 सेशन का एप्लीकेशन 15 दिसंबर से स्टार्ट होने की ये न्यूज़ मीडिया में थी, बट अभी तक पोर्टल पे इस रिलेटेड कोई अपडेट नहीं दी गई है। तो जो चांस है वो इस प्रकार से है कि अब कोर्स वर्क जो पुराने एडमिशन 21-22 के हुए हैं उनके कमेंट्स हो चुके हैं 15 दिसंबर से कई डिपार्टमेंट्स के, ठीक है। तो अब एडमिशन्स 2022-23 सेशन के लिए होने के लिए आपको एक हफ्ते में ही कभी भी नोटिफिकेशन मिल सकता है, कल परसों या फिर एक हफ्ता भी लग सकता है, लेकिन कभी भी नोटिफिकेशन मिल सकता है। और हमारे चैनल से आप जुड़े रहें, आपको इसकी अपडेट सबसे पहले ज़रूर दी जाएगी, ठीक है। अब हम बात करेंगे इस यूनिवर्सिटी में कौन कौन से एप्लीकेशन आ सकते हैं। तो देखिए, जो 2021-22 सेशन का फॉर्म भरा होगा वो सभी लोगों को यहाँ पर दोबारा एप्लीकेशन का मौका दिया जाएगा। और इसमें 2022 सेशन वाले जो कैंडिडेट पीजी में पास हुए हैं वो भी अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर ये टॉप यूनिवर्सिटी में आती है, आप ये जान लीजिए। और साथ ही साथ यहाँ पर फेलोशिप भी मिलती है लखनऊ यूनिवर्सिटी में, ठीक है। नॉन नेट को भी यूनिवर्सिटी फेलोशिप के दायरे में अब ला चुकी है, तो कुछ ना कुछ फेलोशिप आपको मिलेगी। यहाँ पर सब्जेक्ट्स की बात करें तो जो 2021-22 सेशन में सब्जेक्ट था उससे कुछ सब्जेक्ट बढ़ाया भी जा सकता है, ठीक है। और जो सीटें पहले आई थी उन सीटों को छोड़कर अब जो सीटें आएँ वो आएंगी, और जो सीटें बच गई थी उन्हें भी इसमें इंक्लूड कर दिया जाएगा, ठीक है। दूसरी यूनिवर्सिटी है अपनी सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद। तो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की बात करें तो सबसे बड़ी बात तो ये एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, अच्छी खासी यूनिवर्सिटी है। इलाहाबाद में इस यूनिवर्सिटी से अभी 2022-23 के एप्लीकेशन नहीं आए थे, ठीक है। 21-22 सेशन तक का यहाँ भी हुआ है और यूनिवर्सिटी ने कहा था कि इस पर काम चल रहा है। अभी हाल ही में न्यूज़ आई थी कि सीटों को कलेक्ट किया जा रहा है कि कितने सीटें बची हैं, उस पर 2022-23 का एप्लीकेशन दिसंबर में लास्ट तक आ सकता है, ठीक है। यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम सभी को देना होता है, चाहे आप नेट हो चाहे JRF हो, ठीक है। जैसे लखनऊ यूनिवर्सिटी में है, सेम यहाँ पर भी है। और आपको बता दें कि दोनों उत्तर प्रदेश से ही यूनिवर्सिटी हैं। और उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद की बात करें तो यहाँ पर MNNIT का एप्लीकेशन चल रहा है PhD का, आप लोग वहाँ पर एप्लीकेशन कर सकते हैं। और तीसरी यूनिवर्सिटी है प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया यूनिवर्सिटी। ये है स्टेट यूनिवर्सिटी, लेकिन ये भी कहाँ है, इलाहाबाद, मतलब उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में है। ये एक गवर्नमेंट स्टेट यूनिवर्सिटी है और यहाँ पर अभी एडमिशन PhD के आपसे शुरू हो रहे हैं, मतलब कि पहली बार ही ये यूनिवर्सिटी PhD के लिए एडमिशन कराने जा रही है अपने कॉलेजों में भी, ठीक है। और ये इसके एप्लीकेशन भी बताया गया था कि नवंबर में लास्ट तक आ सकते हैं, लेकिन अभी तक एप्लीकेशन आए नहीं है। तो लग रहा है कि बहुत जल्द ही एप्लीकेशन शुरू हो जाएंगे। जैसा कि न्यूज़ में भी था, यूनिवर्सिटी पर तो पोर्टल में कुछ कहा नहीं जा रहा है। जैसे कि डिपार्टमेंट में अगर आप बात करो तो कहा जाएगा कि बहुत जल्दी आ जाएगा एप्लीकेशन, बट इसी माह में यहाँ भी एप्लीकेशन आ सकता है, ठीक है। तो 4 एप्लीकेशन हो गए जो कि ऑनगोइंग और अपकमिंग दोनों बता दिया हमने, लखनऊ यूनिवर्सिटी का, इलाहाबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी का, और ये रज्जू भैया यूनिवर्सिटी जो state university, Allahabad state university पहले थी ये इसका नाम, और आपका MNIT Allahabad, ठीक है। MNIT में चल रहा है एप्लीकेशन, उसमें आप कर सकते हैं।
और अगर हम इस उत्तर प्रदेश स्टेट से बाहर निकलें तो बिहार में आ जाइए। बिहार में यहाँ पर सबसे पहले स्टेट यूनिवर्सिटी है बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर बिहार यूनिवर्सिटी BRABU। ये भी यहाँ पर PhD के एप्लीकेशन बहुत ही इस समय असमंजस में पड़े हुए हैं, लेकिन जैसा कि न्यूज़ था, न्यूज़ में ये कहा गया था कि इस यूनिवर्सिटी से जो है एप्लीकेशन 2022-23 के आने वाले हैं। तो इस यूनिवर्सिटी के भी एप्लीकेशन बहुत जल्दी आपको देखने को मिल सकते हैं। आप इस यूनिवर्सिटी में इसकी वेबसाइट को विजिट करते रहें, हम भी ध्यान दे रहे हैं, जैसे ही एप्लीकेशन आएगा आपको इसकी अपडेट दी जाएगी। और बिहार में ही एक और यूनिवर्सिटी है, वो है पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी पटना, ठीक है। ये पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी जो है यहाँ से भी PhD के एप्लीकेशन आने हैं, ठीक है। और ये सारे एप्लीकेशन जो हम आपको बता रहे हैं आने वाले हैं, ये कभी भी आ सकते हैं और इसी मंथ में भी आ सकते हैं, हो सकता है अगले एक हफ्ते में भी आ जाए। तो इसलिए इन सब की वीडियो आपको बता रहे हैं कि कितने एप्लीकेशन आने वाले हैं, क्योंकि इस समय जो भी स्टूडेंट है PhD के एप्लीकेशन के लिए इच्छुक हैं वो उनके दिमाग में यही है कि अब आगे कहाँ से एप्लीकेशन आने बाकी हैं, ठीक है। तो ये हो गया पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी। तो बिहार स्टेट में दो यूनिवर्सिटी हो गई। अब हम चलेंगे झारखंड। तीसरा स्टेट जो है वो है झारखंड। झारखंड में रांची यूनिवर्सिटी है, ठीक है। रांची यूनिवर्सिटी से अभी PhD के एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हुए और इसके लिए बहुत बार न्यूज़ में भी आया कि इस बार यूनिवर्सिटी लेट कर रही है बहुत ज़्यादा, बट यूनिवर्सिटी के कुछ ऑफिशियल्स काम हैं वो भी चल रहे हैं। इसमें एडमिशन के नोटिफिकेशन आपको देखने को बहुत जल्दी मिलेंगे PhD के लिए, और थोड़ा सा लेट हो रहा है इस बार। यूनिवर्सिटी जो है कुछ बदलाव भी कर रही है, रेगुलेशंस जो यूनिवर्सिटी UGC के द्वारा बहुत सारे अमेंडमेंट्स हुए थे फिर कैंसिल हुए, इन सब के चक्कर में सब कुछ लेट होता जा रहा है, ठीक है। तो ये यूनिवर्सिटी जो है आपको नोटिफिकेशन बहुत जल्दी ही देने वाली है, ठीक है। सबसे पहले तो लखनऊ यूनिवर्सिटी में आने वाला है और इलाहाबाद आपका सेंट्रल यूनिवर्सिटी और पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी, फिर उसके बाद इन सब में भी आपको बहुत जल्दी देखने को मिलेगा। रांची में ही एक यूनिवर्सिटी है साइकियाट्रिस्ट, नेशनल साइकियाट्रिस्ट इंस्टीट्यूट, ठीक है। इसमें आपका एप्लीकेशन चल रहा है PhD admission का, उस पर आप लोग कहेंगे तो वीडियो आ जाएगा। जो भी मेडिकल फील्ड के हैं उस यूनिवर्सिटी में आप लोग जाके एडमिशन कर सकते हैं। और आपको बता दें कि राजस्थान यूनिवर्सिटी में भी PhD को एडमिशन को लेकर थोड़ा सा इस समय उतार चढ़ाव चल रहा है, जो हो सकता है जल्दी ही उसमें भी कुछ आपको देखने को मिले। तो ये सारी यूनिवर्सिटियाँ थी, लगभग 6-7 यूनिवर्सिटी हमने बताई होगी आपको ओरली, हमने कुछ नोटिफिकेशन नहीं दिखाया है, बट ये सारी यूनिवर्सिटी न्यूज़ सेशन में चल रही हैं। तो ज़रूरी चीज़ें ये है कि आपको इन सब चीज़ों के बारे में पता हो, ठीक है। तो आपको जैसे ही एप्लीकेशन आता है इन सब का अपडेट दी जाएगी। चैनल पर जुड़े रहें। अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लेना है PhD entrance exam का तो वो भी आप ले सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने मेंशन कर दिया है। Collected previous year question paper subject and research methodology के आप आराम से ले लीजिए, ठीक है। टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा, वहाँ पर आपको सारी अपडेट्स भी दी जाती हैं और आप आपस में भी बात कर सकते हो एक दूसरे से, ठीक है। तो धन्यवाद यहाँ तक देखने के लिए, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और ज़्यादा जानकारी के साथ।